हिंदी के एक नए एपिसोड में आपका स्वागत है और इस वीडियो में हम बात करने वाले हैं Tejas प्रोग्राम को लेकर आई दो बड़ी अपडेट्स के बारे में। दोस्तों, आप सब जानते हैं कि light combat aircraft Tejas काफ़ी कैपेबल है। ये बात अलग है कि इंजन सप्लाईज के चलते अभी ये प्रोग्राम प्रभावित हुआ है, लेकिन इंटरनेशनल जो कस्टमर्स हैं, इनकी जो इसको लेकर अभी दिलचस्पी है, ये खत्म होने का नाम नहीं ले रही है। अभी हमने सबने देखा कि कैसे Tejas को लेकर अलग अलग देशों के द्वारा जो जानकारियाँ हैं, ये प्राप्त करी गई, लेकिन इसी बीच इजिप्ट को लेकर एक काफ़ी अच्छी रिपोर्ट सामने आई है। मीडिया रिपोर्ट्स में कहा जा रहा है कि इजिप्ट अपने डेलीगेशन के साथ एक बार फिर से भारत आ सकता है और इजिप्शियन डेलीगेशन जो है या इजिप्शियन Air Force का जो डेलीगेशन है, वो Tejas को लेकर बारीक से बारीक जानकारी प्राप्त करने का इस बार प्रयास करेंगे, क्योंकि वो अब Tejas को लेकर वाकई काफ़ी गंभीर है। हालांकि इजिप्ट का ये जो डिसीजन है, इसको एक और चीज़ कॉम्प्लिकेट करने के लिए पूरी तरीके से तैयार है और वो है तुर्की। तुर्की की जो तुर्की एरोस्पेस इंडस्ट्री है, वो अपने हूर जेट को लेकर काफ़ी कॉन्फिडेंट है और उनका ये मानना है कि उनका हूर जेट जो है, ये Tejas से ज़्यादा बेनिफिशियल साबित हो सकता है इजिप्ट के लिए, और अगर इजिप्ट हूर जेट को सेलेक्ट करता है तो आने वाले भविष्य के जो प्रोजेक्ट हैं उनके लिए सीधा एक्सेस अवेलेबल होगा। खैर, आपको बता दें कि Tejas मार्क वन भारत का एक domestically design single engine fighter aircraft है, जो कि अपनी मल्टी रोल कैपेबिलिटी के लिए जाना जाता है। ये अपनी एजिलिटी, एडवांस एवियोनिक्स और ऑपरेशनल वर्सेटैलिटी के लिए जाना जाता है और ये HAL का एक फ्लैगशिप प्रोग्राम है और ये भारत की बढ़ती डिफेंस मैन्युफैक्चरिंग कैपेबिलिटी का एक प्रमाण भी है। Hindustan Aeronautics Limited ने ऑलरेडी एक्सपोर्ट मार्केट में Tejas मार्क वन ए को उतारने का कई प्रयास किया है और काफ़ी हद तक अभी उन्हें सफलता प्राप्त होती दिखाई भी पड़ रही है, क्योंकि अब कई देश ऐसे हैं जो लगातार Tejas को लेकर भारत से जानकारी प्राप्त कर रहे हैं। यहाँ पर वो देश इसको लेकर ज़्यादा इंटरेस्टेड हैं जो महंगे अमेरिकन और रशियन प्लेटफॉर्म पर नहीं जाना चाहते और चाइनीज़ प्लेटफॉर्म से बचना चाहते हैं, और ऐसे में वो अपनी फ्लीट को मॉडर्नाइज करने के लिए एक कॉस्ट इफेक्टिव सोल्यूशन की तलाश कर रहे हैं और उनकी ये जो तलाश है ये Tejas की सहायता से पूरी हो सकती है। वहीं अगर हम हुरजेट की बात करें तो हुरजेट बेसिकली तुर्की का प्रोग्राम है, इस पर थोड़ा हम अभी आगे बात करेंगे। अगर हम इजिप्ट की तरफ गौर करें तो इजिप्ट अपने पुराने एफ सिक्सटीन फाइटिंग फाल्कन्स को रिप्लेस करना चाहता है और ऐसे में एक्सपर्ट्स ये मानते हैं कि Tejas मार्क वन ए उनको बहुत सारे बेनिफिट ऑफर कर सकता है। इसमें एक ऐसा एडवांस रडार इस्तेमाल किया गया है जो कि इस कैटेगरी के दूसरे एयरक्राफ्ट में देखने को नहीं मिलने वाला। इसमें जो बी बी आर कॉम्बैट कैपेबिलिटी है वो इजिप्ट को दूसरे फाइटर जेट में शायद ही देखने को मिले, क्योंकि Tejas मार्क वन ए वो प्लेटफॉर्म होने वाला है जिसमें अस्त्र सीरीज की तीनों मिसाइल्स देखने को मिलेंगी, जिसमें क्रमशः अस्त्र मार्क वन जो कि 110 किलोमीटर की मारक क्षमता के साथ आती है, फिर आती है अस्त्र मार्क टू जो कि 160 किलोमीटर की मारक क्षमता के साथ आती है, और तीसरी होने वाली है अस्त्र मार्क थ्री जो कि 300 किलोमीटर की मारक क्षमता के साथ आती है, वो देखने को मिलेगी। तो वहीं रुद्रम सीरीज की भी संभावित है कि तीनों मिसाइल्स हमें देखने को मिले, जिसमें रुद्रम वन जो कि एक एंटी रेडिएशन मिसाइल होगी, रुद्रम टू जो कि एक एंटी रेडिएशन मिसाइल और उसका ग्राउंड अटैक वेरिएंट भी देखने को मिलेगा, और तीसरी होने वाली है रुद्रम थ्री, इसके भी दो अलग अलग वेरिएंट हमें देखने को मिलने वाले हैं। इसके अलावा हमें ब्रह्मोस एनजी जैसी जो घातक मिसाइल्स हैं वो देखने को मिलेंगी। एएसएम हैमर जैसे जो बॉम्ब्स हैं वो देखने को मिलेंगे, इजरायली रैम्पेज मिसाइल देखने को मिलेगी। तो आप खुद अंदाज़ा लगाइए कि इस कैटेगरी के किसी दूसरे एयरक्राफ्ट में क्या आपको ये स्ट्राइक पैकेज देखने को मिलेगा। और यही चीज़ इजिप्ट को भी अट्रैक्ट कहीं ना कहीं कर ज़रूर रही है। और इजिप्ट यही चाहता है कि उनके पास ऐसा एयरक्राफ्ट होना चाहिए जिसके पास बीबीआर कॉम्बैट कैपेबिलिटी हो और अलग अलग वेपन सिस्टम के लिए वो प्लेटफॉर्म कंपैटिबल भी होना चाहिए और उनको मेंटेन करने में आसानी होनी चाहिए और कॉस्ट इफेक्टिवनेस को भी ध्यान में रखा जाएगा। तो ये सारे जो फैक्टर्स हैं ये बेसिकली Tejas के द्वारा पूरे किए जा सकते हैं। अब HAL भी लगातार पुश कर रही है कि जो इजिप्शियन ऑर्डर है वो इनको मिल जाए, लेकिन यहाँ पर एक कंपटीशन भी तैयार हो चुका है, वो है तुर्की एरोस्पेस इंडस्ट्री का हुरजेट। हुरजेट को आप सबको पता है हाल ही में रोल आउट किया गया था। ये एक ट्रेनर और लाइट अटैक एयरक्राफ्ट है। Hurjet basically twin seat single engine supersonic next generation aircraft है, जो कि ट्रेनिंग और लाइट कॉम्बैट रोल में इस्तेमाल किया जा सकता है। तुर्की का जो ग्रोइंग एरोस्पेस एम्बिशन है उसके अंतर्गत वो इसी प्रकार के और भी जो मिलिट्री हार्डवेयर हैं इनको विकसित कर रहे हैं। हुरजेट प्रोग्राम की शुरुआत 2017 में हुई थी और तुर्किश गवर्नमेंट ने इसको बना के तैयार भी कर दिया है। और ऐसा माना जा रहा है कि तुर्की का एम्बिशियस प्लान ये है कि तकरीबन 100 की संख्या में जो हुरजेट है इनको तुर्किश Air Force में डिप्लॉय किया जाएगा और बाकी 300 यूनिट 2030 तक बेचने का प्लान उनका सामने आया है। यानी प्लान्स उनके काफ़ी एग्रेसिव हैं और वो इसको पूरा करने में लगे भी हुए हैं। अब भारत के भी Tejas प्रोग्राम में वो पोटेंशियल है, लेकिन भारत का Tejas प्रोग्राम बेसिकली इस समय इंजन के चलते काफ़ी परेशान है, क्योंकि जनरल इलेक्ट्रिक अभी भी जो जेट इंजन है इनकी डिलीवरी को सुनिश्चित नहीं कर पाया है। और इसी क्रम में जो पहला Tejas मार्क वन ए है ये तो बन के तैयार है, दो अतिरिक्त बन रहे हैं जिनमें कैटेगरी बी इंजन का इस्तेमाल किया जाएगा। लेकिन अभी आपको पता है कि डेनमार्क के द्वारा एक इंपॉर्टेंट कंपोनेंट पर बैन लगा दिया गया है जिसको इंडिजनाइज किया जाएगा भारत में। हालांकि भारत डेनिश गवर्नमेंट के साथ लगातार संपर्क में है और उसमें छूट की उम्मीद कर रहा है, लेकिन HAL को ये भरोसा है कि जो इंडियनाइजेशन प्रोसेस है ये अपने अंत के करीब है और बहुत जल्दी वो जो क्रिटिकल पार्ट है इंजन का वो बेसिकली तैयार कर लिया जाएगा। लेकिन तब तक हमारा प्रोग्राम स्ट्रगल कर सकता है। वहीं बहुत सारी बुरी अपडेट्स के बीच में एक राहत की खबर भी सामने आई है काफ़ी दिन बाद Tejas के ट्रेनर वेरिएंट को लेकर के, जहां पर Hindustan Aeronautics Limited ने आज इंश्योर कर दिया है कि जो अंतिम बैच है चार Tejas ट्रेनर एयरक्राफ्ट के, जो कि बेसिकली मार्क वन ट्रेनर होने वाले हैं, इन्हें 31 मार्च 2025 तक डिलीवर कर दिया जाएगा। ये ट्विन सीटर वेरिएंट होंगे Tejas के, ये Tejas के मार्क वन वेरिएंट हैं जो कि ट्रेनर में कन्वर्ट किए गए हैं। और ऐसे में जो Indian Air Force के पायलट हैं इनकी ट्रेनिंग को काफ़ी सुगम बनाने में ये उपयोगी साबित होंगे। इसके पहले Hindustan Aeronautics Limited ने चार की संख्या में जो मार्क वन ट्रेनर है इनको डिलीवर कर दिया है और अब जो बचे जो एयरक्राफ्ट हैं इन्हें इकतीस मार्च 2025 तक डिलीवर किए जाने की जो बात है वो सामने आई है। इसके अलावा आपको याद होगा 2021 में जब तिरासी Tejas mark one A jet की ऑर्डर प्लेस किए गए थे तो उसमें तिहत्तर Tejas मार्क वन ए थे और दस जो थे उनके ट्रेनर वेरिएंट थे।
सेकेंड बैच को लेकर के अभी ये चीज़ कही जा रही है कि इसमें जो F four zero four engine की सप्लाई है ये सबसे प्रमुख भूमिका निभाएगी और अगर डिलेज होती रहे तो डिलीवरी जो है ये माना जा रहा है कि 2025 के दूसरे छमाही तक या दूसरे तिमाही तक हमें देखने को मिलेगी। अब Hindustan Aeronautics Limited की बात करें तो supply chain issues को एड्रेस करने में लगे हुए हैं और क्योंकि अब जनरल इलेक्ट्रिक खुद इससे परेशान है और वो अभी फ़िलहाल दो इंजन डिलीवर करने वाला है, तो ऐसा माना जा रहा है कि जो नए इंजन आएंगे उनसे पहले कैटेगरी बी इंजन को रिप्लेस किया जाएगा और 2025 के मार्च तक ये उम्मीद की जा रही है कि छः अतिरिक्त जो इंजन है भारत को डिलीवर कर दिए जाएंगे। तो इसी प्रकार जो प्रोग्राम है ये रफ्तार को पकड़ेगा। हालांकि कैपेसिटी की बात करें तो HAL के पास काफ़ी पोटेंशियल है कि वो बड़ी संख्या में एयरक्राफ्ट्स का निर्माण कर सकते हैं, लेकिन हमारे पास जो इंजन सप्लाई है वो उतनी नहीं है कि हम प्रोग्राम को फुल पोटेंशियल में आगे बढ़ा सकें। क्योंकि बैंगलोर की प्रोडक्शन लाइन से 16 एयरक्राफ्ट और नासिक प्रोडक्शन लाइन को ऐड कर लें तो 24 एयरक्राफ्ट प्रतिवर्ष बनाने की क्षमता हमारे पास है। लेकिन मेन समस्या वही है कि इंजन सप्लाई अभी हमारे पास नहीं हो पाई है। अगर हम इस मामले के जानकार लोगों की बात करें तो भारत लगातार कंसर्न व्यक्त तो कर रहा है, लेकिन उम्मीद कम है कि 2026 से पहले जो हालात हैं वो सामान्य होंगे। और अब बहुत सारे प्रश्न इंजन स्वैपिंग को लेकर के आएंगे, तो आप सबको हम पहले ही जवाब दे चुके हैं कि इंजन स्वैपिंग अब हमारे पास कोई ऑप्शन नहीं है, क्योंकि अगर हम इंजन स्वैपिंग पर जाते हैं तो हमें अतिरिक्त 4 से 5 साल देने पड़ेंगे और उतना समय हमारे पास फिलहाल तो नहीं है। और ऐसे में हम यही आशा करेंगे कि जनरल इलेक्ट्रिक शीघ्र अतिशीघ्र जो इंजन डिलीवरी है उसको शुरू कर दे। तो आज के इस वीडियो में बस इतना ही। आशा करते हैं ये वीडियो आपको अच्छी लगी होगी। वीडियो अच्छी लगी तो वीडियो को लाइक करिए, नए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब करिए। और आपको क्या लगता है कि भारत को क्या करना चाहिए Tejas के प्रोडक्शन को तेज़ करने के लिए और किस प्रकार इंजन की समस्या से निपटा जा सकता है, आप अपनी राय कमेंट सेक्शन में ज़रूर दीजिए। मिलते हैं अगले वीडियो में, तब तक के लिए जय हिंद।